दोस्तों, एक तरफ अडानी समूह ये कहता है कि हिंडनबर्ग की रिपोर्ट जो है वो सीधे तौर पर भारत पर हमला है, भारत की अखंडता संप्रभुता पर हमला है। फिर सवाल ये उठता है कि भारत सरकार की तरफ से अभी तक कोई प्रतिक्रिया क्यों नहीं सामने आई है, क्योंकि भारत सरकार तो ये बोलने में लगी है कि हमारा ना तो इस रिपोर्ट से कोई लेना देना है और ना ही अडानी से कोई लेना देना है। अडानी जी को तो हम जानते ही नहीं है, कहीं ना कहीं यही कह दिया है भारत की मोदी सरकार ने। दोस्तों, मोदी सरकार से लगातार ये सवाल पूछा जा रहा था कि हिंडनबर्ग ने जो भी आरोप लगाए हैं, जो भी आरोप अभी तक अडानी ग्रुप पर लगाए गए हैं, उस पर भारत की मोदी सरकार का क्या टेक है, उस पर कोई रिप्लाई नहीं था। क्यों नहीं था, वो बयान अब निकलकर सामने आया है। केंद्रीय मंत्री प्रहलाद जोशी ने क्या बयान दिया है दोस्तों, इस खबर में आपको बताएंगे। नमस्कार, मेरा नाम है जयंती झा। दोस्तों, प्रहलाद जोशी ने एक ऐसा बयान दे दिया है जिसकी वजह से सोशल मीडिया पर भी एकदम धूम मची हुई है यूजर्स की, क्योंकि यूजर्स लगातार मोदी सरकार को ट्रोल कर रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ जो अडानी ग्रुप पर आरोप लगे हैं, कहीं ना कहीं अब उस पर और ज्यादा सवाल खड़े हो रहे हैं, क्योंकि अडानी ग्रुप पर हिंडनबर्ग की रिपोर्ट ने दोस्तों जिस तरीके से आरोप लगाया उस रिपोर्ट में गंभीर आरोप लगाए हैं, चाहे फिर वो धोखाधड़ी के आरोप हो, मनी लॉन्ड्रिंग के आरोप हो, जितने भी तमाम आरोप लगाए गए हैं वो आरोप गंभीर हैं। इस बात को अडानी ग्रुप ने भी माना। बीस हजार करोड़ की जो एफपीओ की जो डील थी वो वापस लेने का निर्णय अडानी ग्रुप ने किया, निवेशकों का उनको पैसा वापस देने का निर्णय लिया। यानी वो मान रहे हैं कि रिपोर्ट में जो आरोप लगाए हैं वो गंभीर है, इनकी लुटिया डुबो सकते हैं। तो ऐसे में जब अडानी ग्रुप ये बात मान रहा है, केंद्र की मोदी सरकार क्यों नहीं मान रही है, ये सवाल उठ रहा था, क्योंकि मोदी जी के तो परम मित्र हैं अडानी साहब। और उसके बाद अडानी जी की तरफ से अभी तक ये वीडियो जारी करके बोला जा चुका है कि एफपीओ वापस ले रहे हैं। मोदी सरकार की तरफ से बयान नहीं आ रहा था। प्रहलाद जोशी क्या कहते हैं इस वक्त आपकी स्क्रीन पर खबर है दोस्तों। खबर कहती है कि मंत्री प्रहलाद जोशी ने कहा है कि अडानी मामले से सरकार का कोई लेना देना नहीं है। बेहद हास्यास्पद है दोस्तों, ये बहुत हास्यास्पद। सोचिए इस बात को कि अडानी जी तो ये कह रहे हैं और अडानी जी के समूह की तरफ से तो ये कहा जा रहा है कि भारत पर हमला है, भारत के खिलाफ है ये रिपोर्ट, और भारत का नेतृत्व कर रही है कि केंद्र के मोदी सरकार कह रही है कि अडानी से या उ, उस, उनके ऊपर जो लगे आरोप है उनसे हमारा कोई लेना देना नहीं है, हमें बीच में मत फंसाइए, हम किसी तरीके का कोई आदेश नहीं दे रहे हैं। ये बहुत ज्यादा हैरान कर देने वाला है दोस्तों। ध्यान से सुनिए उन्होंने कहा क्या है। देखिए, सरकार ने कहा है कि उनका अडानी समूह के मुद्दे से कुछ भी मतलब नहीं है। संसदीय कार्य मंत्री प्रहलाद जोशी ने यह बयान संसद कैंपस में पत्रकारों से बातचीत करते हुए दिया है। न्यूज़ 24 ने इसको लेकर उनका वीडियो भी ट्वीट किया है। वीडियो तो नहीं दिखाएंगे दोस्तों, जो उन्होंने कहा है वो आपको बता देते हैं। देखिए, अडानी समूह के खिलाफ अमेरिकी रिसर्च फर्म हिंडनबर्ग के आरोपों को लेकर संसद के दोनों सदनों में हंगामा हुआ।
अभी भी हंगामा जारी है और उसकी वजह से लगातार दूसरे दिन भी, ये आप समझ सकते हैं बजट सत्र का तो कल तीसरा दिन था, आज चौथा दिन है, यानी दूसरी बार संसद की जो कार्यवाही है दोस्तों उसको स्थगित कर दिया गया है, सिर्फ और सिर्फ इसलिए क्योंकि अडानी समूह का जो मुद्दा है, अडानी पर जो आरोप लगे हैं उसका मुद्दा विपक्ष ने उठाया और विपक्ष के उस मुद्दे को दबाने के लिए संसद की कार्यवाही जो है वो स्थगित कर दी गई है। तो देखिए, संसदीय कार्य मंत्री प्रहलाद जोशी ने अपने बयान में कहा कि सरकार का इस मामले से कोई लेना देना नहीं है और दूसरे मुद्दों से पीछा छुड़ाने के लिए विपक्ष इसे उठा रहा है। सच तो यह है कि विपक्ष के पास कोई मुद्दा ही नहीं है। हम पूछना चाहेंगे कि विपक्ष किन-किन मुद्दों को आपके सामने रखता है और आप किस तरीके से उसको नकार देते हैं। महंगाई का मुद्दा, बेरोजगार का, बेरोजगारी का मुद्दा, गरीबी का मुद्दा, देश में अडानी के ऊपर जो आरोप लगे हैं उसका मुद्दा, और कितने मुद्दे मैं गिनाऊं दोस्तों आपको, पेपर लीक का मुद्दा, बहुत सारे ऐसे आरोप, ऐसे आ, मुद्दे हैं जो कि राष्ट्रीय मुद्दे हैं और विपक्ष इन्हें अभी इस वक्त संसद में उठा रहा है। तो क्या मोदी सरकार ये कहना चाह रही है कि वो तमाम मुद्दे कोई मुद्दे ही नहीं हैं? जैसे कर्नाटक में एक नेता ने कहा कि अगर हमको वोट देना है तो हमको लव जिहाद के मुद्दे पर वोट दीजिए, हमें ऐसे छोटे-मोटे मुद्दे पर, महंगाई बेरोजगारी के मुद्दे पर वोट देने की जरूरत नहीं है। तो मुद्दा असल में इन लोगों के लिए क्या है? हिंदू मुस्लिम मुद्दा है, हिंदू मुस्लिम मुद्दा है दोस्तों। वो अगर ये चाहें, अगर इनकी चले तो संसद में वही मुद्दा ये उठाए, लेकिन विपक्ष भी एक घटक है। स्वस्थ लोकतंत्र की निशानी ही यही है कि विपक्ष विरोध करता है और विपक्ष का विरोध जरूरी है। अगर आपने विपक्ष की आवाज बंद करनी चाहिए तो लोकतंत्र को स्वस्थ लोकतंत्र नहीं माना जा सकता, और अभी इस वक्त वही हो रहा है दोस्तों। तो संसदीय कार्य मंत्री प्रहलाद जोशी साहब जो कह रहे हैं वो कितना गलत है और कितना सही, ये आपके ऊपर हमने छोड़ा है। आप हमें बताइएगा कि ये कहां तक आपको सही लगता है। देखिए, अगर प्रहलाद जोशी के बयान की मैं बात करूं दोस्तों, प्रहलाद जोशी ने इतना बड़ा बयान दिया कि इससे कोई लेना देना नहीं है सरकार का। थोड़े समय पहले आपने अडानी ग्रुप के सीईओ की तरफ से एक बयान सुना होगा, जुगेशिंदर सिंह की तरफ से एक बयान सुना होगा, जहां वो साफ सीधे तौर पर ये कहते हुए नजर आए, जैसे मैंने शुरुआत में कहा कि भारत पर हमला है। उसी के बाद से हिंडनबर्ग रिसर्च की तरफ से भी रिप्लाई दिया गया कि आप राष्ट्रवाद का चोला ओढ़कर इस तरीके से इन तमाम आरोपों से इनकार नहीं कर सकते हैं, आप राष्ट्रवाद का हवाला देकर धोखाधड़ी के आरोपों से इनकार नहीं कर सकते हैं जो कि आपके ऊपर लग रहा है। अब उसके ऊपर कोई रिप्लाई नहीं आया। 413 पन्नों का जवाब देता है अडानी ग्रुप इस पूरे मामले पर। उसके बाद भी सरकार से लगातार सवाल पूछा जाता है। फिर खबर आती है कि सरकार चोर दरवाजे से केंद्रीय एजेंसियों को लगा चुकी है काम पर कि तुम इस धोखाधड़ी का पूरा पूरा ब्यौरा जो है हमारे पास पहुंचाओ, क्योंकि इस वक्त मामला जो है तूल पकड़ रहा है। विपक्ष ने संसद में हंगामा किया है, विपक्ष ने संसद में हंगामा करने के साथ साथ सड़क पर भी उतरने की चेतावनी दे दी है। कांग्रेस ने राष्ट्रव्यापी आंदोलन की चेतावनी दे दी है दोस्तों, कहा है कि सत्र के दौरान ही हंगामा करेंगे, सत्र के दौरान ही विरोध प्रदर्शन करेंगे, वो भी सड़क पर करेंगे। तो ऐसे में मामला थमने वाला तो नहीं है। अब इस स्थिति को सुधारने के लिए कुछ तो करना पड़ेगा। तो केंद्रीय एजेंसी सेबी को काम पर लगाया गया है, ऐसा सिर्फ और सिर्फ कहा गया है। सरकार क्या कह रही है वो प्रहलाद जोशी के बयान से आप समझ सकते हैं। लेकिन हैरानी वाली बात है कि इस तरीके का जो बयान है वो दिया गया। अब देखिए, सत्य हिंदी की खबर कहती है कि सरकार को ये बयान क्यों देना पड़ा, इसका एक रीजन बताया गया है। सरकार का ये बयान अपने बचाव में है, जनता के सीधे संदेश, जनता को सीधे संदेश जा रहा है कि केंद्र सरकार अडानी मामले की चर्चा और सवाल संसद में नहीं होने देना चाहती। दो दिनों से यही हो रहा है लगातार। कांग्रेस नेता राहुल गांधी PM Modi और कारोबारी गौतम अडानी के संबंधों को लेकर आरोप लगाते रहे हैं। अभी भी हो सकता है कि ये सत्र आगे जारी रहे तो राहुल गांधी इसको भी संसद में उठाएं। राहुल काफी दिनों से आरोप लगा रहे हैं कि केंद्र की मोदी सरकार को अडानी और अंबानी नामक दो भारतीय उद्योगपति चला रहे हैं। हाल ही में आई हिंडनबर्ग रिसर्च ने जब अडानी समूह पर धोखाधड़ी और भारत को लूटने का आरोप लगाया तो राहुल गांधी के आरोपों की पुष्टि हो गई। अडानी पर सरकार बचाव की मुद्रा में आ चुकी है। तो अडानी पर सरकार बचाव की मुद्रा में आ चुकी है, लेकिन अडानी पर बचाव नहीं हो रहा है, अपना बचाव हो रहा है। क्योंकि साफ सीधे तौर पर ये जो दो घटक है दोस्तों हमारे देश के, एक उद्योगपति, अमीर उद्योगपति और दूसरे केंद्र सरकार, ये मिलीजुली एक प्रणाली है। एक पर ठीकरा फूटता है, दूसरे पर ठीकरा फूटेगा, क्योंकि कड़ी जो है दोनों की एक साथ जुड़ी हुई है, आप इसको अलग नहीं कर सकते हैं। यही कारण है कि इस वक्त अडानी पर अगर सवाल उठ रहे हैं तो केंद्र सरकार पर भी सवाल उठेंगे, क्योंकि जब मित्रता दिखानी होती है तब तो आप ये नहीं कहते कि अडानी से हमारा कोई लेना देना नहीं है, लेकिन जब मित्रता अभी कहीं ना कहीं अब ठंडे बस्ते में जा रही है या ऐसा लग रहा है कि अडानी जी को इस पूरी सिचुएशन को संभालने के लिए कोई ना कोई तो ठिकाना लगाना पड़ेगा, तो फिर आप पल्ला झाड़ रहे हैं उनसे। ये साफ सीधे तौर पर देखा जा सकता है। अब कुछ लोगों ने ट्वीट किया है दोस्तों प्रहलाद जोशी के बयान को लेकर, और सोशल मीडिया पर लोग इस वक्त मोदी सरकार की क्लास लगा रहे हैं। कैसे? इस वक्त आपकी स्क्रीन पर प्रवीण कुमार पंकज का ट्वीट है, लिखते हैं कि विपक्ष के पास चर्चा कैसे नहीं है, एलआईसी स्टेट बैंक लूट रहा है और चर्चा का मुद्दा कैसे नहीं है, देश मोदी के नेतृत्व में डूब रहा है। इनके बाद सुधांशु ट्वीट लिखते, सुधांशु लिखते हैं दोस्तों कि देश को दिवालिया कर रहे हो और बोलते हो कि मुद्दा नहीं है। अब ये जो पूरा बयान है प्रहलाद जोशी का कि उन्होंने कहा है कि ये विपक्ष के पास कोई मुद्दा नहीं है, इसलिए अडानी का मुद्दा उठाया जा रहा है। तो कहीं ना कहीं इसके ऊपर सवाल खड़े हो रहे हैं। नवीन मोर लिखते हैं कि अडानी देश लूट रहा है और आप उसका समर्थन कर रहे हैं, गजब राष्ट्रवाद है श्रीमान जी। इनके बाद रोहित नाम के यूजर ने लिखा कि सबसे बड़ा मुद्दा अडानी का ही है, देश की जनता देख रही है सरकार कैसे भाग रही है, जवाब नहीं दे रही है। संजय कुमार लिखते हैं कि सर जी एलआईसी, एसबीआई और पीएनबी से तो कोई लेना देना होगा, जिन्होंने आम जनता के लाखों करोड़ रुपए अडानी की कंपनियों में लगा रखे हैं, अडानी के साथ तो ये भी डूबेंगे ना। तो कहीं ना कहीं दोस्तों बहुत सारे ट्वीट्स जो है वो लोगों के आ रहे हैं। पुशअप नाम के यूजर ने लिखा है कि मतलब अडानी जो है वो दूध का धुला हुआ है, यही बोलना चाहते हैं क्या प्रहलाद जोशी जी? तो इस तरीके से लोग लगातार मोदी सरकार को ट्रोल कर रहे हैं, मोदी सरकार से सवाल पूछे जा रहे हैं। आ, सवाल इसलिए भी पूछने जरूरी है क्योंकि हर बार आप बच नहीं सकते हैं, हर बार आप देश की जनता को किनारे करके अपना एजेंडा सेट नहीं कर सकते हैं। देश की जनता का गुस्सा कभी ना कभी तो फूटेगा और इस बार उनकी आर्थिक स्थिति का सवाल है। अगर कुछ लोगों ने अपनी पूंजी पूरी की पूरी लगा दी, एलआईसी में, एसबीआई में अकाउंट खोला हुआ है, उनका पैसा जाएगा तो इसकी जवाबदेही किसकी बनती है? क्या सरकार की इसकी जवाबदेही नहीं बनती है? अडानी पर आप बेशक ना बोलिए, लेकिन एलआईसी, एसबीआई जो डूब रहा है उस पर तो आप बोलेंगे कि उस पर भी जवाबदेही नहीं बनती है आपकी। तो इसीलिए इस वक्त ये सवाल खड़े हो रहे हैं दोस्तों और लगातार सवाल पूछे जा रहे हैं। हम भी सवाल पूछ रहे हैं क्योंकि इस देश का जो मेन स्ट्रीम मीडिया है वो तो सवाल पूछने से रहा, तो हमने सोचा है कि अब ये मुहिम शुरू हुई ही है, जनता के हित में काम करने की मुहिम जारी है ही, तो फिर इस मुहिम को जारी रखा जाए। बहरहाल इस खबर पर आपकी राय क्या है कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। फिर मुलाकात होगी आपसे किसी ऐसी ही खबर के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।